तो नमस्कार। हम इस सीरीज़ में अपने अनुभव की बातें बताने की कोशिश करेंगे ताकि जो मेरे साथी Startup कर रहे हैं या जिनने अभी Business शुरू किया है या अपना कैरियर कहीं शुरू कर रहे हैं, उनको जो व्यवहारिक कठिनाइयाँ आ रही हैं, उनसे वो कैसे निजात पा सकें और कैसे वो अपने कैरियर को, अपने भविष्य को, अपने Business को आगे बढ़ा सकें। पिछले दिनों मुझे आईसीआईसीआई फाउंडेशन के द्वारा बीस Startup में से दस Startup सेलेक्ट करने के पैनल पर रखा गया था और उसमें मैंने बीस स्टार्टअप्स के आइडियाज़ को सुना। जब मैं किसी भी Startup के आइडिया को सुनता हूँ तो मैं आइडिया से ज़्यादा उसका जो प्रमोटर है, जो प्रेजेंटर है, उस पर ध्यान देता हूँ कि वो किस मनस्थिति में है और किस परिस्थिति में वो अपना काम कर रहे हैं, उनमें कितना जज्बा है और कितना वो लगन और इंटेंसिटी दिखाते हैं। क्योंकि हम जानते हैं, गीता में एक प्रसिद्ध श्लोक है, यत् भावो तत् भवति, you become what you believe. आप जो सोचते हैं वो आप बन जाते हैं। और ये एक सही बात है, क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में भी देखा कि जब मैंने Startup शुरू किया तो साइकोलॉजिकल एक बहुत बड़ी बाधा थी कि हम ये कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने ये कभी किया नहीं। पर जैसे जैसे हम अपने धैर्य को रखकर इस काम को करते गए, इसके बारे में सोचते गए और लोग मुझे मिलते गए और ये काम हो गया। तो यत् भावो तत् भवति मेरे जीवन में हमेशा से सही सिद्ध हुआ है। ये मैंने अपने सर्विस के दौरान भी देखा और ये अब मैंने अपने विद्यार्थी जीवन में भी देखा। इस पर एक किताब बहुत प्रसिद्ध हुई थी जिसका नाम था लॉ ऑफ अट्रैक्शन, जो जॉन रोंडा की किताब है। और उसमें उन्होंने ऐसे बहुत सारे उदाहरण दिए थे कि जो आप सोचते हैं वो आप बन जाते हैं, क्या क्योंकि उसी तरह की चीज़ें आप अट्रैक्ट करते हैं। पतंजलि के योग सूत्र में भी जो अष्टांग योग हैं उसमें धारणा जो आ, पद है कि किस तरह से आप धारणा को अपने लाइफ में डेवलप करें, तो जो भी आप अचीव करना चाहते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं, ज़रूरी है कि सोचने की जगह उसको आप करना प्रारंभ कर दें, नंबर एक। दूसरी चीज़ कि उसको फिर हमेशा विजुलाइज करें, भविष्य को विजुलाइज करें कि आप अपना भविष्य कैसे देखना चाहते हैं। और मेरे अनुभव से मैं आपको बता सकता हूँ कि आप वैसे बन सकते हैं। यत् भावो तत् भवति। धन्यवाद।